जैसे व्रत की हर एक चीज़ बहुत ख़ास होती है, वैसी ही ख़ास होती है इसमें बनने वाली रेसिपीज़। और ऐसी ही दो रेसिपी मैं आज लेकर आई हूँ आपके लिए तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक पैन में डालना है वन फोर्थ कप मूंगफली। लो फ्लेम पर अच्छे से इसे भून लेंगे और फिर इसे ठंडा करके एक ग्राइंडिंग जार में डालेंगे और फिर पीस लेंगे इसे। छिलके को अलग करना चाहें तो आप वो भी कर सकते हैं और इस तरह से दरदरा सा पीस लेना है। अब इसे एक बोल में निकाल देंगे और सेम पैन में मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक कप साबूदाना। इसे भी लो फ्लेम पे चार से पाँच मिनट के लिए भून लेना है, हल्का सा कलर चेंज हो जाएगा इसका और अच्छी सी खुशबू आने लगेगी और इसे भी ठंडा करके हम लोग पीस लेंगे। इसका बिल्कुल फाइन पाउडर बनाना है। ये देखिए, बिल्कुल फाइन पाउडर मैंने तैयार कर लिया है और इसे भी सेम बोल में मैं डाल रही हूँ। इसमें मैं डाल रही हूँ वन टीस्पून काली मिर्च पाउडर और वन टीस्पून सेंधा नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालें और इन दोनों को हमें मिक्स कर लेना है। अब इसमें डालेंगे दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा जिसे मैंने ग्रेट कर लिया है और फिर तीन मीडियम साइज़ के आलू मैं यहाँ पे डाल रही हूँ, इसे भी मैंने कद्दूकस कर लिया है। साथ में थोड़ा सा हरा धनिया और ये सिंघाड़े का आटा मैं डाल रही हूँ। आप राजगीरे का आटा यूज़ कर सकते हैं या कुट्टू का आटा भी यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इससे एक बैटर तैयार कर लेंगे। कंसिस्टेंसी जैसे डोसे वगैरह की रहती है वैसी ही रखनी है हमें। तो इस मिक्सचर के लिए मैंने लगभग डेढ़ ग्लास पानी का यूज़ किया है और अब इसे 10 मिनट के लिए ढककर रख देंगे जिससे कि ये अच्छे से सेट हो जाए। पनीर की सब्ज़ी बनाने के लिए मैं ले रही हूँ यहाँ पे 10 से 12 काजू। मिनट के लिए गर्म पानी में मैंने इसे भिगो लिया था। अब एक हरी मिर्च और एक टमाटर डाल के इसे पीस लेंगे। अगर आप टमाटर नहीं खाते हो व्रत में तो इसे स्किप कर सकते हैं और बिल्कुल फाइन सा पेस्ट मैंने तैयार कर लिया है। अब एक पैन में डालेंगे दो बड़े चम्मच घी। आप इसकी जगह मूंगफली का तेल खाते हो तो वो भी डाल सकते हैं। एक चम्मच मैं यहाँ पे डाल रही हूँ जीरा और एक चम्मच ग्रेट की हुई अदरक। दोनों को हल्का सा भून लेंगे, कुछ सेकंड्स के लिए इन्हें भून लेंगे। और फिर जो मसाला हमने तैयार करके रखा था ये ग्राइंड करके वो इसमें डाल देंगे। बर्तन को धोकर भी मैंने इसमें थोड़ा सा डाल दिया है ताकि कुछ भी वेस्ट ना हो। और अब लगातार इसे पाँच से छः मिनट के लिए हमें पकाना है। बीच बीच में इस तरह से चलाते रहेंगे। फ्लेम को मीडियम हाई रखना है इस टाइम पे। और थोड़ी ही देर में इस तरह से देखिए मसाला अच्छे से भुन जाएगा। डालेंगे थोड़े बहुत मसाले। मैं यहाँ पे डाल रही हूँ हाफ़ टी स्पून इलायची का पाउडर, हाफ़ टी स्पून गोल मिर्च पाउडर यानी कि काले मिर्च का पाउडर और हाफ़ टी स्पून यहाँ पे जीरा पाउडर मैंने डाला है। आप इनमें से कोई भी ऐसा इंग्रेडिएंट हो जो आप नहीं खाते हैं तो आप उसे स्किप कर दें। और मसालों को एक मिनट के लिए भूनने के बाद मैं यहाँ पे डाल रही हूँ हाफ़ कप दही। ज़्यादा खट्टा दही यूज़ नहीं करेंगे हम लोग यहाँ पे। और हाई फ्लेम पे ही तीन से चार मिनट के लिए दही को भी अच्छे से भून लेंगे, ये अच्छे से पक जाएगी। जब दही अच्छे से भून जाए तब इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी चीनी, लगभग हाफ़ टी स्पून चीनी और हाफ़ टी स्पून ही मैंने यहाँ पे नमक ऐड किया है। आधा नमक यहाँ पे मैंने यूज़ किया है। सबको एक साथ अच्छे से मिला देंगे और फिर जो ये पनीर के क्यूब्स है, लगभग डेढ़ सौ ग्राम मैंने यहाँ पे पनीर लिया है, इसे डाल देंगे। इसमें एक कप पानी डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करके ढक देंगे। बहुत ही टेस्टी बनेगी ये पनीर की सब्ज़ी और व्रत के नाम पर तो आप कुछ भी बनाइए तो वो बहुत टेस्टी होता ही है। अब मैं इस पर ढक्कन लगा दे रही हूँ और लगभग तीन से चार मिनट के लिए इसे बॉईल होने देंगे, जिससे ये थोड़ी गाढ़ी भी हो जाएगी और पनीर जो है वो थोड़े से और सॉफ्ट हो जाएँगे। अब इसके ऊपर डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया और इन सबको मिक्स कर लेंगे और गैस को ऑफ़ कर देंगे। हमारी पनीर की सब्ज़ी बनकर तैयार है। अब एक बार चीले के घोल को देख लेते हैं। थोड़ा सा ये गाढ़ा हो गया है क्योंकि साबूदाना जो है वो भीगा हुआ नहीं था, हमने भिगोया नहीं था उसे, तो ये थोड़ा सा इसने पानी अब्जॉर्ब किया है। अब इसमें डालेंगे हाफ़ कप दही और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे पहले। और अगर आपको फिर भी थोड़ा सा पानी अगर लगे कि और डालना है तो आप थोड़ा सा पानी इसमें ऐड कर सकते हैं। और इस तरह से मिक्स करते हुए देखिए ये कितना अच्छा सा बैटर तैयार हो गया है। कंसिस्टेंसी आपको इसी तरह की रखनी है। अब एक पैन गर्म करेंगे और उसमें डालेंगे थोड़ा सा घी। घी को इस तरह से चारों तरफ फैला देंगे और फिर एक चमचे की हेल्प से थोड़ा सा इसमें बैटर डालेंगे। बैटर डाल के इसे हल्का सा उसी चमचे से थोड़ा सा और फैला देंगे हम लोग। इसकी थिकनेस बहुत ज़्यादा नहीं रखनी है क्योंकि फिर इसे पकने में बहुत टाइम लगेगा और अंदर से ये थोड़ा सा चिपचिपा भी रह जाएगा। अब मीडियम फ्लेम पे इसे ढक के हम लोग तीन मिनट के लिए पका लेंगे और उसके बाद इसे पलट लेंगे और पलट के भी दूसरी साइड से इसे पका लेंगे। दूसरी साइड भी थोड़ा सा इसमें घी लगा लेंगे और दूसरी साइड से भी पकाकर इसे निकाल लेंगे प्लेट में और व्रत का खाना तैयार है। आप भी साबूदाने के चीले और पनीर की सब्ज़ी को ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें।